हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 26 अप्रैल 2019 और यह हमारी एक क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जिसे आप टिक करके आंसर दें। ये प्रीवियस डे का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में अंग्रेजी भाषा दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 23 अप्रैल। हाल ही में 23 अप्रैल को अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया गया है। यह दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह दिवस विलियम शेक्सपियर के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। 2010 में संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त राष्ट्र भाषा दिवस बनाया, जिसमें छह आधिकारिक भाषा के लिए अलग-अलग दिवस निश्चित किए गए हैं। अरबी भाषा के लिए 18 दिसंबर बनाया गया, चीनी भाषा के लिए 20 अप्रैल, अंग्रेजी भाषा के लिए 23 अप्रैल और फ्रांसीसी भाषा के लिए 20 अप्रैल और रूसी भाषा के लिए 6 जून दिवस बनाया गया है। तो आपको इतना इन दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में रामायण पर विशेष डाक टिकट जारी किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंडोनेशिया। हाल ही में इंडोनेशिया में रामायण पर विशेष डाक टिकट जारी किया गया है। भारत और इंडोनेशिया के बीच राजनयिक संबंधों के 70 वर्ष पूरे होने पर यह टिकट जारी किया गया है। इसे इंडोनेशिया के बायप न्योमन जुआर्ता द्वारा डिजाइन किया गया है। इस स्टाम्प में जटायु को माता सीता की रक्षा के लिए वीरतापूर्वक लड़ते हुए दिखाया गया है। दोस्तों, अब बात आई है इंडोनेशिया की, तो आपको मैप में इंडोनेशिया के बारे में बता दें। मैप में ये जगह इंडोनेशिया को दर्शाती है। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता और करेंसी है इंडोनेशियन रुपया। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हाल ही में बने हैं जोको विडोडो। तो दोस्तों, इतना आपको इंडोनेशिया के बारे में याद रखना है। Next question, startup Blink ranking में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है सत्रहवां। हाल ही में भारत को स्टार्टअप ब्लिंक रैंकिंग में सत्रहवां स्थान प्राप्त हुआ है। पिछले साल भारत सैंतीसवें स्थान पर था। दोस्तों, इस लिस्ट में अमेरिका, यूके और कनाडा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्थान पर मौजूद हैं। वहीं अगर भारत के शहरों की बात करें तो बेंगलुरु विश्व में ग्यारहवें स्थान पर इस स्टार्टअप ब्लिंक रैंकिंग लिस्ट में ग्यारहवें स्थान पर आया है। तो दोस्तों, इतना आपको इस रैंकिंग के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस हाईकोर्ट ने टिकटॉक पर प्रतिबंध हटाया है? जिसका सही ऑप्शन है मद्रास। हाल ही में मद्रास हाईकोर्ट ने टिकटॉक ऐप से प्रतिबंध हटाया है। दोस्तों, टिकटॉक के मालिकों को ऐप पर अश्लीलता पर रोक लगाने के लिए कहा गया था और इस पर रोक लग गई है, जिस कारण इस हाई कोर्ट ने इस पर प्रतिबंध हटाया है। अब यूजर्स फिर से गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर से टिकटॉक ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात आई है मद्रास हाई कोर्ट की, तो आपको इसके बारे में बता दें। चित्र में आप देख पा रहे होंगे, ये है मद्रास हाई कोर्ट। इसकी स्थापना सोलह में की गई थी। कुल जजों की संख्या है साठ। अभी हाल ही में इसके चीफ जज हैं विजय कमलेश तहल रामानी। तो इतना आपको मद्रास हाई कोर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है पीयू चित्रा। हाल ही में पीयू चित्रा ने एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने 1500 मीटर रेस को 4 मिनट 14 सेकंड में पूरी की है और जिसके कारण इन्हें गोल्ड मेडल दिया गया है। इन्होंने 2017 में भुवनेश्वर में भी गोल्ड मेडल जीता था। दोस्तों, अगर वहीं बात करें पुरुष वर्ग की तो 1500 में मीटर में अजय कुमार ने सिल्वर मेडल जीता है। इसके अलावा दुती चंद्र ने 100 मीटर रेस का रिकॉर्ड, खुद का रिकॉर्ड तोड़ा है। इन्होंने ग्यारह दशमलव अट्ठाईस सेकंड में यह रेस पूरी की है। तो इतना आपको दुती चंद्र के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में विश्व का पहला संभावना मंत्रालय शुरू किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है यूएई। हाल ही में यूएई में विश्व का पहला संभावना मंत्रालय शुरू किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ पॉसिबिलिटीज यानी संभावना मंत्रालय की शुरुआत की गई है। इस मंत्रालय में कोई भी मंत्री नहीं होगा। यहाँ के कैबिनेट सदस्य इसका कार्यभार संभालेंगे। इसे यूएई के महत्वपूर्ण मुद्दे भी सौंपे जाएंगे। दोस्तों, देश में युवा प्रतिभाओं को खोजने के लिए अलग सिस्टम भी बनाया जाएगा संभावना मंत्रालय के द्वारा। दोस्तों, अब बात आई है यूएई की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है यूएई को दर्शाती है। यूएई की राजधानी है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और यूएई के राष्ट्रपति हैं खलीफा बिन जयाद अल नहयान। तो दोस्तों, इतना आपको यूएई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग ने किन महिलाओं को हर सोमवार सुनवाई करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है एनआरआई महिलाओं। इन महिलाओं की सुनवाई हर सोमवार राष्ट्रीय महिला आयोग करेगा। महिला आयोग ने एनआरआई पुरुषों की पीड़ित पत्नियों की समस्या सुनने के लिए उनसे व्यक्तिगत रूप से मिलने का फैसला किया है। इन महिलाओं की शिकायतों को बेहतर ढंग से जानकर उनकी मदद की जाए, इसलिए यह सुनवाई हर सोमवार को की जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गौर गौरव उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में गौर गौरव उत्सव शुरू हुआ है। Madhya Pradesh की पहली विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में यह उत्सव शुरू हुआ है। इस उत्सव का उद्देश्य गिल्ली डंडा, पिट्ठू जैसे परंपरागत खेलों के विलुप्त होने से रोकने के लिए, साथ ही बड़े मुकाम पर पहुंचाने के लिए गौर गौरव उत्सव शुरू किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर जिले के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर में ही स्थित है, पहला इंदौर में बनाया गया है। फॉरेंसिक साइंस लैब की स्थापना भी सागर में ही की गई है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर जिले में ही स्थित है। एरण में सती का प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त हुआ है। दोस्तों, आपचंद की गुफाएं और गढ़पहरा प्राचीन सागर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, सागर में पद्माकर समारोह मनाया जाता है और स्टीन, स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स भी सागर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शिक्षा के एडमिशन लेने के लिए एक महीने का फाउंडेशन कोर्स जरूरी किया है? तो इसका सही ऑप्शन है एमबीबीएस शिक्षा। एमबीबीएस शिक्षा में आपको एडमिशन लेने के लिए अब एक महीने का फाउंडेशन कोर्स करना जरूरी हो गया है। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के एमबीबीएस करने का करिकुलम 21 साल बाद बदला है। इस कोर्स में communication skill, ethics, computer skill, medical terminology और भाषा, मरीज से व्यवहार कैसे करने, इसकी ट्रेनिंग दी जाएगी। तो आपको इस फाउंडेशन कोर्स के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh श्रमजीवी पत्रकार संघ का अध्यक्ष किसे चुना गया है? जिसका सही ऑप्शन है उपेंद्र गौतम। हाल ही में उपेंद्र गौतम को Madhya Pradesh श्रमजीवी पत्रकार संघ का अध्यक्ष चुना गया है। उपेंद्र गौतम मुरैना के रहने वाले हैं। 21वें महाअधिवेशन श्रमजीवी पत्रकार संघ की बैठक बांधवगढ़ में आयोजित की गई थी, जिसमें राधाकृष्ण सिंघल को प्रदेश सचिव और उपेंद्र गौतम को अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, WHO के अनुसार भारत में कितने लोग डायबिटीज के शिकार हैं? जिसका सही ऑप्शन है 6.2 करोड़ लोग। 6.2 करोड़ लोग WHO के अनुसार भारत में डायबिटीज के शिकार हैं। इस रिपोर्ट अनुसार भारत और चीन में डायबिटीज एक घातक बीमारी बनती जा रही है। रिसर्च अनुसार यूरोप और अमेरिका की तुलना में एशिया में सबसे ज़्यादा महिलाएं डायबिटीज़ के कारण अपना दम तोड़ देती हैं।
दोस्तों, अब ये रिपोर्ट WHO द्वारा जारी की गई है, तो आपको इसके बारे में बता दें, WHO का full form World Health Organization होता है। इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। WHO का हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और हेड हैं टेड्रोस अधानोम। तो दोस्तों, इतना आपको WHO के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे रेड बस का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? जिसका सही ऑप्शन है महेंद्र सिंह धोनी। एम एस धोनी को रेड बस का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। ये भारतीय टीम के विकेट कीपर पूर्व कप्तान हैं। दोस्तों, हाल ही में ये चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान भी हैं। धोनी प्रेजेंट में Dream Eleven, Colgate, TVS bike, Mastercard, Orient fan आदि के ब्रांड एम्बेसडर हैं। तो इतना आपको धोनी के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों, हमारी एक और सीरीज जिसमें हम Madhya Pradesh के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आते हैं, उसका तीसरा पार्ट आ चुका है। आप जाकर देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।